Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अभी जो हम टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है ratio and proportion का। सबसे पहले हम Ratio को कवर करेंगे। Ratio होता क्या है, Ratio किस तरह फाइंड किया जाता है, दो चीज़ों में Ratio किस तरह कंपेयर किया जाता है, क्योंकि थोड़ा उसको हम बेसिकली देखते हैं तो Ratio होता क्या है। आते हैं टॉपिक की तरफ। Ratio अगर उसकी हम डेफिनेशन करें, the comparison between two quantities of the same kind. अगर उसको कंपेयर, कोई भी दो क्वांटिटीज़ हों, अगर उनकी कंपेरिजन की जाए, कंपेयर किया जाए उन दो क्वांटिटीज़ को, मगर वो क्वांटिटीज़ क्या हों, of the same kind, of the same kind हों, वो दो quantities of the same kind हो। फॉर एग्जांपल अगर इधर फ्रूट की बात हो रही है तो एक फ्रूट हमारे पास एप्पल होगा, दूसरा हमारे पास मैंगो होगा। फ्रूट की बात है तो फ्रूट की बात होगी, अगर ह्यूमन बीइंग की बात है तो ह्यूमन बीइंग की बात होगी, अगर एनिमल्स की बात है तो एनिमल्स की बात होगी। मतलब जो भी कंपैरिजन किया जाएगा उन दो रेशोज़, मतलब हम कंपेयर करेंगे दो चीज़ों के बिटवीन, तो वो ऑफ the same kind होना चाहिए। तो ये बात आप समझ गए। अभी चलते हैं Ratio होता क्या है, किस तरह फाइंड किया जाता है। देखें Ratio के लिए हम सबसे पहले जो हम सिंपल यूज़ करते हैं वो है ये दो डॉट लगाते हैं। ये दो डॉट Ratio के लिए होते हैं। ये देखें इसको शो करता है Ratio, ये क्या है, Ratio है। और इसको पढ़ा किस तरह जाता है, is to. मैंने ये हैंड के लिए दो पॉइंट नोट कर दिए थे क्योंकि is to इसको पढ़ा जाता है। और ये कंपेयर दो चीज़ों के बिटवीन किस तरह किया जाता है, चलते हैं उसी की तरफ। अगर दो हैं, एक अली है और एक राज है। अली की जो एज है वो है 15 इयर्स एंड राज की जो एज है वो है 20 इयर्स। इन दो एजेस के बिटवीन हम Ratio किस तरह फाइंड करेंगे, तो क्या करना है हमने 15 ratio 20 सेम टेबल हम लगाएंगे, ऐसा टेबल जो इस पे जाए इस पे जाए, सेम टेबल हम लगाएंगे। इस पे 5 का टेबल 3 टाइम, इस पे 4 टाइम। मतलब अब जो ये हमें रिज़ल्ट मिला 3 ratio 4, इसको हम 3 ratio 4 इस तरह भी लिख सकते हैं। इसको पढ़ेंगे 3:4, 3:4। मतलब अब जो इनके बिटवीन जो कंपैरिजन है वो ये इनके बिटवीन कंपैरिजन है, दो चीज़ें आपस में कंपेयर हो गई। देखिए अली की जो एज थी 15 इयर्स थी और जो राज की एज थी वो 20 इयर्स थी। अली एंड राज की एज का हमने Ratio निकाला तो क्या मिला हमें, 3:4 मिला। तो Ratio हम इस तरह फाइंड करते हैं। चलते हैं थोड़ा आगे उसको समझने की कोशिश करते हैं। हाँ, Ratio होता क्या है, बिल्कुल आप समझ रहे होंगे, कोई डिफ़िकल्टी तो नहीं ना।
चलते हैं थोड़ा आगे। अगर एक there is a man person है, उसने क्या किया, 1 मंथ 1 ईयर में उसने पैसे सेव किए। How much save किए? 20,000 सेव किए। एंड सेकेंड ईयर में उसने कितने सेव किए? सेकेंड ईयर में उसने सेव किए 40,000। सेकेंड ईयर में, फर्स्ट ईयर में उसने जो सेव किए वो 20,000, सेकंड में 40,000। अब first year 1 year and second year के बीच में अगर हम कंपेयर करें, first year and second year के जो बीच में उनकी उसकी जो इनकम है, उसकी जो सेविंग है, सेविंग भी कह सकते हैं, इनकम भी कह सकते हैं, जो भी हम इसको नाम दे दें, उसका कंपेयर किस तरह करेंगे। अब ये हमारे पास बड़ी रकम है, जब भी हमारे पास बड़ी रकम हो जिसको राइट में ज़ीरो हो, राइट की तरफ ज़ीरो हो, हम क्या करते हैं उनकी ज़ीरो अगर सेम ज़ीरो इसमें भी है, सेम ज़ीरो इसमें भी है, तो हम ख़त्म कर देते हैं। 1 2 3 4 1 2 3 4, काटा काटा, 2 ratio 4। इधर भी हम पहले ratio लगा दें, क्योंकि स्टेप्स को अगर हम बढ़ाते हैं तो इधर हमें ratio लगाना पड़ेगा। थोड़ा मैं क्लियर लिखता हूँ, ये 20 इस तरह ratio लाइक this. तो देखिए अगर ये सिंपल है तो उसको हम बाद में इधर लिख देंगे, ratio की फॉर्म में लिखेंगे। जब हमने ratio देनी है फिर ये ख़त्म हो जाएंगे, फिर ये 2 ratio 4। अब देखिए ये सिंप्लीफाई नहीं हुआ, आगे फिर भी टेबल जाता है 2 2 का टेबल, इस पर 1 टाइम, इस पर 2 टाइम। ये जो हमें ratio मिला ये उनकी सेविंग के जो बिटवीन ratio है वो 1 to 2 है, 1 ratio 2 है। मतलब उनकी जो कंपैरिजन है वो उसको जो कंपेयर करेंगे उसकी मंथली ईयरली इनकम और उसकी जो सेकंड ईयर की इनकम थी उसको हमने कंपेयर किया 1 ratio 2। तो ratio किसी भी दो चीज़ों को कंपेयर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, the comparison between two quantities of the same kind. Kind उसका सेम होना चाहिए। अगर इधर बात हो रही है रुपीज़ की तो इधर ही बात रुपीज़ की हो रही है, ऐसे नहीं है इधर बात हम कर दें रुपीज़ की और उधर बात कर दें एनिमल की, इस तरह तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ऑफ the same kind लाजमन ही होना चाहिए। तो ये बात आपको समझ आई होगी। थोड़ा आगे चलते हैं। अब ratio की हमने एक एग्जांपल लिखी हुई है, ratio किस तरह डिफरेंट प्लेसेस पे डेली लाइफ में किस तरह इस्तेमाल किया जाता है और डिफरेंट एग्ज़ाम्स में भी ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आते हैं। अब देखें, divide 20 pence between Sheila and Sangeeta and the ratio 3:2। अभी हमें एक चीज़ डिवाइड करनी है, वो कौन सी चीज़ है? 20 पेंस हैं, किसके बिटवीन डिवाइड करना है? Sheila and Sangeeta and the ratio. उसका जो Ratio है 3:2 है। तो सबसे पहले हमने जो इसका सॉल्यूशन निकालना है वो ये है। आप सबसे पहले तो क्या करेंगे, हमारे पास गिवन Ratio कितना है, गिवन Ratio है 3:2, गिवन Ratio 3:2। तो हम क्या करेंगे, इस Ratio को सम ऑफ Ratio करेंगे, सम ऑफ Ratio. जब इन दोनों का आपस में सम निकालेंगे, 3 + 2 = कितना बना, 5 बना। 3:2, 3 + 2 कितना बना, ये 5 बना। अब देखें जो 3 है ये है शीला का हिस्सा, पेंस है पार्ट ऑफ शीला, एंड जो संगीता है पार्ट ऑफ 2, मतलब दो जो Ratio है 3:2, ये है शीला और ये है संगीता एंड ये शीला का हिस्सा है। अब जब सम ऑफ Ratio करेंगे 3 + 2 = 5 हो जाएगा। अब ये जो हिस्सा है इसका पार्ट फाइंड करते हैं, तो क्या करना है हमने, 3 ये जो Ratio किसका, शीला का, अपॉन कर देंगे, ये जो टोटल हमें सम ऑफ Ratio मिलेगा ये जो है इसको अपॉन में रख देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे। कौन सा मल्टीप्लाई हम करेंगे, जो हमें उसका जो टोटल है, टोटल हमारे पास कितना है, वो है हमारे पास 5 है। ओके, हमारे पास 5 नहीं है, कंसंट्रेट। अभी इस तरह नहीं होगा। देखिए हमारे पास जो टोटल है वो है 20, हमारे पास टोटल क्या है, 20 है। अभी आपने जो करना है वो टोटल को डिवाइड करना है, टोटल को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो जब टोटल को डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा हमारे पास क्या होगा, 20 pence. Given ratio and given जो नंबर है वो हमारे पास है 20 पेंस। तो हमने क्या करना है, 20 20। अब इसका पार्ट फाइंड करेंगे, 5 का टेबल 20 पे how much time, इस तरह ये चला जाएगा 4 टाइम, 3 4 12, 3 4 12, ये 12 पेंस, ये क्या हो जाएगा, पार्ट ऑफ हो जाएगा शीला। अब चलते हैं थोड़ा आगे, पार्ट ऑफ संगीता को फाइंड करते हैं। संगीता का Ratio कितना है, 2 है, 2 अपॉन कर देंगे जो टोटल है, टोटल कितना है सम ऑफ Ratio का 5, और जो टोटल पेंस हैं वो हमारे पास है 20, गिवन अपवर्ड there 20 है। सेम इसका टेबल इस पे how much time, 4 bar, and 2 and 2 4 8, 8 pence. अब क्या है इसका हम क्या करेंगे, पार्ट ऑफ संगीता देखें अभी हमने क्या क्या फाइंड किया, पार्ट ऑफ शीला भी फाइंड किया, पार्ट ऑफ संगीता भी फाइंड किया। तो इस तरह के एग्जाम्पल्स हम Ratio के डेली लाइफ में इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि 20 पेन्स थी, हमें डिस्ट्रीब्यूट करनी थी शीला एंड संगीता में, जबकि हमें जो मिला हुआ था वो ओनली गिवन था Ratio. जब Ratio हमें गिवन था तो पहले पहले हमने उसका सम ऑफ Ratio किया। सम ऑफ रेशियोज़ लाज़मी नहीं है हर जगह पे इस तरह की कोई कंडीशन आ जाए, कहीं प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूशन भी होती है। कहीं प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूशन में क्या होता है कि अगर एक फादर है वो डेथ के बाद कोई प्रॉपर्टी छोड़ के जाता है, बड़ी इतनी रकम है, वो इतनी बड़ी रकम है, जबकि उसको डिवाइड करना है 3:2 में, 3:2 में, ये हम रिपीट नहीं करते, उसको डिवाइड करना है 5:8 में, 5:8 किसके, ये सन्स हैं और ये डॉटर्स हैं। फॉर एग्जांपल एक समझने की बात है, जब इन के बिटवीन हम उसको डिवाइड करेंगे तो हमने क्या कर लेना है, सम ऑफ रेशियोज़ करेंगे। सम ऑफ रेशियोज़ करने के बाद ये जो सन्स हैं, बेटी हैं, उनका हिस्सा, ये जो डॉटर्स हैं उनका हिस्सा, इस तरह हम फाइंड करेंगे मल्टीप्लाई करके टोटल से, जो सिंप्लीफाई होगा। तो इसी तरीके से हम Ratio को डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं। Ratio होता है क्या है, Ratio किस तरह फाइंड किया जाता है, उम्मीद है आपने समझा होगा। इससे आगे भी हम बहुत से लेक्चर्स डेली लाइफ के जो Ratio जहाँ इस्तेमाल होता है वो समझेंगे और उसको हम अच्छे तरीके से कवर करेंगे। Thank you.